Hi guys, welcome back to my YouTube channel Hack Shivaay. आज की इस वीडियो में हम TCP एंड यूडीपी के कुछ बेसिक डिफरेंसेस देखेंगे। जैसा कि हमें पता है, हम इन दोनों प्रोटोकॉल्स का यूज़ दो होस्ट या दो कंप्यूटर या दो डिवाइस के बीच में डेटा को सेंड करने के लिए या इंफॉर्मेशन को सेंड करने के लिए करते हैं, या दो डिवाइस के बीच में कम्युनिकेट करने के लिए इन प्रोटोकॉल्स का यूज़ किया जाता है। तो आज इनके हम कुछ बेसिक डिफरेंस जानेंगे। तो TCP stands for transmission control protocol and UDP stands for user datagram protocol. तो इसका जो फर्स्ट डिफरेंस है वो है TCP is a connection oriented protocol. It means जो हमारा TCP है, जब हम TCP का यूज़ करते हैं अपने डेटा को सेंड करने के लिए, तो सबसे पहले TCP sender and receiver के बीच में एक कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है, एक रिलायबल कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है। Then उसके बाद वो दोनों होस्ट के बीच में, दोनों डिवाइस के बीच में कम्युनिकेशन स्टार्ट करता है। तो कनेक्शन ओरिएंटेड का मतलब वो हमारे कनेक्शन को पहले इस्टेब्लिश करेगा, then उसके बाद अपनी इन्फॉर्मेशन को सेंड करेगा, एंड जो हमारा रिसीवर है वो इन्फॉर्मेशन को फिर रिसीव करेगा। लेकिन UDP is a connectionless oriented protocol. लेकिन यूडीपी में इसका ऑपोजिट होता है। यूडीपी में कोई भी कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं होता, ये कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल होता है। ये अपने डेटा या इन्फॉर्मेशन को दो डिवाइस के बीच में सेंड कर देता है, लेकिन ये कनेक्शन को इस्टेब्लिश नहीं करता, इसलिए ये कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल होता है। हमारा नेक्स्ट डिफरेंस है TCP assure reliable delivery of data to the destination. जैसा कि हमें पता है TCP जो है पहले कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है, then उसके बाद डेटा को सेंड करता है, जिस वजह से जो हमारी डेटा की डिलीवरी है वो एश्योर हो जाती है कि अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच गई है। लेकिन UDP does not assure reliable delivery of data to the destination. लेकिन यूडीपी में कोई भी कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं होता सेंडर एंड रिसीवर के बीच में, जिस वजह से हम ये एश्योर नहीं कर सकते कि हमारा जो डेटा है वो डेस्टिनेशन तक पहुंच गया है या नहीं पहुंचा है। Then हमारा नेक्स्ट डिफरेंस है delivery of data is guaranteed if you are using TCP. जैसा कि हमें पता है TCP डेटा या इन्फॉर्मेशन को सेंड करने के लिए पहले कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है, जिस वजह से जो हमारे डेटा की डिलीवरी है वो हमारे डेस्टिनेशन तक गारंटीड पहुंचेगी अगर हम TCP का यूज़ करते हैं। लेकिन यूडीपी में कोई भी कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं होता, इस वजह से जो हमारे डेटा की डिलीवरी है वो डेस्टिनेशन तक पहुंचेगी या नहीं पहुंचेगी इस बात की कोई भी गारंटी नहीं होती। Then हमारा नेक्स्ट है TCP is comparatively slow because of this extensive error checking mechanism. जो हमारा TCP प्रोटोकॉल है वो यूडीपी के कंपैरिजन में थोड़ा स्लो होता है, क्योंकि जो हमारा डेटा या इंफॉर्मेशन TCP के थ्रू सेंड हो रही है वो चेक होगी कि उसमें कोई एरर है या नहीं है। तो इस एरर चेकिंग मैकेनिज्म की वजह से हमारा TCP प्रोटोकॉल थोड़ा स्लो काम करता है। एंड इसके opposite side UDP makes fast and best effort service to transmit data. UDP जो है इसमें कोई भी एरर चेकिंग मैकेनिज्म नहीं होता, जिस वजह से ये TCP के कंपैरिजन में फास्ट काम करता है।
देन हमारा नेक्स्ट है retransmission of lost packets is possible. Packets means यानी जो हमारी कोई बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है या कोई बहुत बड़ा डेटा है तो हम उस इन्फॉर्मेशन को छोटे छोटे सेगमेंट्स में बांट देते हैं, तो उसी को पैकेट्स कहते हैं। तो TCP के थ्रू कम्युनिकेट करते वक्त अगर हमारा कोई पैकेट लॉस हो जाता है तो TCP प्रोटोकॉल जो है हमारा उस लॉस्ट पैकेट को रीट्रांसमिशन यानी कि रिसीवर तक दोबारा सेंड कर देता है। लेकिन there is no retransmission of lost packets in UDP. लेकिन यूडीपी में कम्युनिकेट करते टाइम अगर हमारा कोई पैकेट या इन्फॉर्मेशन लॉस होती है तो यूडीपी प्रोटोकॉल उस पैकेट को, उस लॉस पैकेट को रीट्रांसमिट नहीं करता। अगर हम TCP का एग्जांपल देखें तो एफटीपी यानी file transfer protocol, SSH, secure shell, तो ये हमारे TCP के एग्जांपल है। एंड यूडीपी हमारा फास्ट होता है, जिस वजह से यूडीपी का यूज़ हम ऑनलाइन गेमिंग में या वीडियो स्ट्रीमिंग में करते हैं। तो ये हमारे TCP एंड यूडीपी के कुछ बेसिक डिफरेंसेस थे। एंड इनमें एक डिफरेंस और है, जो हमारा TCP है, TCP प्रोटोकॉल जो है कनेक्शन को स्टैब्लिश करने के लिए थ्री वे हैंडशेक का यूज़ करता है, लेकिन यूडीपी में कोई भी कनेक्शन स्टैब्लिश नहीं होता। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for the watching.